Good morning students, I am Rajendra Kumar और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Physics.edu.rajender। आज हम करेंगे हमारा जो Physics का चैप्टर टू है इलेवेंथ क्लास का, डायमेंशनल एनालिसिस। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये भी, डायमेंशन एनालिसिस। Physics में जो है डायमेंशन एक इम्पोर्टेंट रोल अदा करता है। कोई भी हम फिगर लेते हैं या कोई भी हम वस्तु लेके चलते हैं या कोई भी फार्मूला, कोई भी आर्टिकल लेके चलते हैं, तो डायमेंशन एनालिसिस, Dimension formula उसमें हम मोस्टली यूज करते हैं और एग्ज़ाम में तो मोस्टली पूछा ही जाता है Dimension formula, यूनिट भी पूछी जाती है। और जैसे हमारे ये कंपटीशन टेस्ट होते हैं I I T, J W mains वाला वगैरह वगैरह, तो उनमें भी जो है Dimension formula मोस्टली पूछ लेते हैं और एग्ज़ाम की दृष्टि से भी ये इम्पोर्टेंट है, वैसे भी ये डायमेंशन हमें आना चाहिए। तो डायमेंशन का मतलब क्या है, एक तरह से माप होता है हमारा। माप हमारा लेंथ में हो सकता है, वेट में हो सकता है, या फिर सेकंड में हो सकता है। जो हमने बेसिक यूनिट्स पढ़ी हैं, हमने सेवन बेसिक fundamental यूनिट पढ़ी हैं, उनके हिसाब से हम मेजरमेंट करते हैं। तो मेजरमेंट एक Physics में जो है एक इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी है हमारी। तो जो हमारी Physics है उसकी क्वांटिटी को डिस्क्राइब करने के लिए हमें डायमेंशन की ज़रूरत पड़ती है, Dimension formula की ज़रूरत पड़ती है। जितनी भी physical quantities हैं हमारी, जो चाहे वो हमारी डराइव्ड यूनिट हो, चाहे फंडामेंटल हो, चाहे बेस यूनिट हो, कोई सी भी यूनिट हो, तो सबको जो हम fundamental units में लेके, लेकर चलते हैं। डायमेंशन एनालिसिस उन्हीं के बेस पर हम करते हैं। तो मुख्य रूप से हमारे पास डायमेंशन में जो है, एक तो हमारे पास लेंथ होती है, लेंथ हो सकती है, ब्रेड्थ हो सकती है, यानी कि जब हम उसकी लंबाई मापते हैं, चाहे वो ब्रेड्थ हो, चाहे लेंथ हो, चाहे किसी चीज़ का रेडियस हो, चाहे वो किसी का सरकमफ्रेंस हो, जब हम उसको मेजरमेंट में लेते हैं तो हम उसके लिए लेटर एल का यूज़ करेंगे। क्या करेंगे, जैसे मान लो ब्रेड्थ है तो भी एल यूज़ करेंगे, रेडियस है तो भी एल यूज़ करेंगे डायमेंशन की फॉर्म में, या ब्रेड्थ है तो भी एल यूज़ करते हैं, रेडियस है तो भी हम एल यूज़ करते हैं। सबसे पहला पॉइंट हमारा ये है। सेकंड पॉइंट हमारा जो है मास, मास के लिए हम एम यूज़ करेंगे। क्या यूज़ करेंगे, एम, कैपिटल एम, और ये कैपिटल में यूज़ करेंगे, यानी कि हमारा दूसरा हो गया डायमेंशन एनालिसिस के लिए एम। और तीसरा हमारा हो गया टाइम के लिए हम टी यूज़ करेंगे, टाइम के लिए टी यूज़ करेंगे, और टेम्परेचर के लिए के यूज़ करते हैं, टेम्परेचर के लिए के यूज़ करेंगे। एम्पियर के लिए हम हमारा वही है, और इंटेंसिटी के लिए सी डी, जो हमने सेवन बेसिक fundamental सिंबल के हिसाब से किया है, उसी हिसाब से हम इसको लेकर चलते हैं। तो आप क्या ये तो हम उसी हिसाब से इसको लेकर चलते हैं जिस हिसाब, जिस हिसाब से हमारी डायमेंशन क्वांटिटी होती है, डायमेंशन होता है, उस हिसाब से हम लेकर इसको चलते हैं। तो आइए चल, चलें हम चल समझते हैं हमारा जो आज का मुख्य टॉपिक है, इसे ध्यान से समझिए, बिल्कुल इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा। सिर्फ आपको थोड़ी सी जो है मेन मेन बातें आपको याद रखनी है। तो चलिए शुरू करते हैं हमारा आज का topic dimension analysis. Dimension analysis में पहले हम इसकी डेफिनेशन कर लेते हैं। डेफिनेशन क्या कहती है डायमेंशन एनालिसिस की। Dimension analysis is the use of dimension and dimensional formula of physical quantity to find the interrelation between them. वो उनके बीच में जो है एक रिलेशन जो है निकालने के काम आता है। Dimension formula of a physical quantity is the formula which tells how and which of the fundamental unit have been used. एक तो हमें ये बताता है भी हमें कौन सी जो है फंडामेंटल यूज की गई है, जो यूनिट हमारी कौन सी यूनिट को यूज किया गया है टू मेजर दैट क्वांटिटी, उस क्वांटिटी को मापने के लिए। और dimension analysis is the practice of checking relation between physical quantity by identifying the dimension of the physical quantity. और इससे हम जो है किसी भी, अ, जो हमारी क्वांटिटीज होती हैं उनके बीच में रिलेशन भी हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं और कई बार इनको हम रिलेट भी कर लेते हैं डायमेंशन एनालिसिस की मदद से। Dimension are independent of numerical multiple. Numerical multiple हम इसमें लेके नहीं चलते, उनसे इंडिपेंडेंट है, चाहे कांस्टेंट टर्म हो उसका भी हम डायमेंशन नहीं लेते। और all the quantity in the world can express as a function of fundamental dimension. लेकिन हमें किसी न्यूमेरिकल मतलब न्यूमेरिक मल्टीपल हो कोई या कांस्टेंट हो उसका हम लेकर नहीं चलेंगे Dimension formula. तो डायमेंशन क्वांटिटी क्या होती है हमारे पास, पहले ये समझते हैं। डायमेंशन लेस क्वांटिटी पहले ये देखें। डायमेंशनलेस का मतलब जिसका डायमेंशन नहीं है उसको डायमेंशन लेस बोलते हैं। Quantity are those which don't have dimension but have fixed value. जैसे हमारे पास दो, तीन, चार, पाँच या A B C D numerical कोई भी कांस्टेंट टर्म है वो डायमेंशन लेस होती हैं। तो जैसे हमारे पास एग्जांपल है प्योर नंबर, प्योर नंबर मैंने one two three four five जो भी कोई भी नंबर प्योर नंबर, पाई हो गया हमारे पास, ई हो गया और sine theta, cos theta, tangent theta, इस तरह की जो टर्म जो होती हैं उनमें डायमेंशन नहीं लगता, डायमेंशन लेस होती हैं वो क्वांटिटी। इसके बाद डायमेंशन लेस यूनिट क्वांटिटी जैसे Angular displacement, radian, joule constant, joule per calorie, ये दिए हुए हैं हमारे, ठीक है।
इसके बाद डायमेंशन जो वेरिएबल होता है वो क्या होता है? Dimensional variable are those physical quantity which have dimension, मतलब जिसका डायमेंशन होता है but do not have fix value, लेकिन उसकी वैल्यू फिक्स नहीं है। जैसे हमारे पास velocity है, acceleration है, force है, work है, power है। अब इसकी जो कोई velocity फिक्स नहीं है जब हम कोई कार्य करते हैं, acceleration, force, तो ये हमारी वेरिएबल में लेकर हम चलते हैं। और Dimensionless वेरिएबल में हम क्या लेकर चलेंगे, वही those physical quantities which have, which don't have dimension and don't have a fixed value. ना फिक्स वैल्यू है ना डायमेंशन है। एग्जाम्पल के तौर पे हमारे पास जैसे Specific gravity है, refractive index है, coefficient of friction है, Poisson's ratio है, ये इस तरह के हमारे एग्जाम्पल होते हैं। अब Dimension formula क्या होता है इसके ऊपर हम चर्चा करते हैं। Dimension formula लिखने के लिए हमें अभी जो पॉइंट किया था, एक तो हम उसको या तो एल में लेके चलते हैं, इसमें लेके चलते हैं, एल में लेंगे या एम में, मतलब सिंबल में एल, एम और टी, टी यूज़ करेंगे, यानी कि लेंथ के लिए और ये मास के लिए, ये टाइम के लिए। कई बार अगर टेम्परेचर आ जाता है तो केल्विन के लिए इसका मोस्टली यूज करते हैं, या कई बार टेम्परेचर को हम टी डिग्री भी लिख देते हैं। तो दूसरी बात, इनको एक्सप्रेस करने के लिए हम ब्रैकेट, बड़ी ब्रैकेट का यूज़ करते हैं, ये वाली ब्रैकेट यूज़ करते हैं। यानी कि जैसे हमें लिखना है ना एल एम टी लिखना है तो हम इसको ऐसे बंद करके लिखेंगे, या एक एक भी लिखा जा सकता है। जैसे सिंगल हमने एल लिखना है, सिंगल ऐसे ऐसे लिया, ये सिंगल एल हो जाएगा, या फिर दूसरा सिंगल एम हो जाएगा। और इसके बाद इसकी ऊपर power लेते हैं, power में हम जैसे ए power ले ली, फिर बी power ले ली, अगर एक और आता है, मान लो के वाला आता है तो हमारे पास power सी हो जाएगी। power लेके चलते हैं वन टू थ्री या ए बी सी डी, जो भी power हो सकती है वो हम फार्मूले के हिसाब से करते हैं। तो Dimension formula हम निकालते कैसे हैं ये हम चर्चा कर रहे हैं। The expression showing the power to which the fundamental unit are to be raised to obtain one unit of derived quantity is called dimensional formula of that quantity. तो Dimension formula क्या होता है, मतलब expression which show how and which of the base quantity represent the dimension of physical quantity is called dimension formula. ये इसकी डेफिनेशन है हमारे पास। दोबारा सुन लीजिए, हमें ये बताते हैं कि हम किस तरह से और कौन सी बेस quantity हमें लेकर चलनी है डायमेंशन बनाने के लिए, और जो उसके रूल से हमारा सिस्टम बन जाता है उसको बोलते हैं Dimension formula. कोई भी इक्वेशन होती है उसको हम dimension equation भी Dimension equation के रूप में भी लिखते हैं, वो आगे हम पढ़ेंगे किस तरह से हम लिख सकते हैं। मान लो हमें जो है डायमेंशन लिखना है हमारे पास, लेंथ का डायमेंशन लिखना है। लेंथ जो हमारी लेंथ होती है सिंपल, उसका Dimension formula क्या होगा, तो हमारे पास तीन पॉइंट होते हैं, L M T, L M T, ठीक है। अब लेंथ में सिंगल होता है, पावर कितनी होती है वन, तो यहाँ पे एल की पावर वन हो जाएगी। लेंथ में मास नहीं होता इसलिए जीरो आ जाएगा, और ना टाइम होता ये जीरो आ जाएगा। तो ये हमारे पास Dimension formula बन गया, L one M zero T zero, इसकी पावर है ये जीरो, ठीक है। दूसरी बात, हम जो जैसे मान लो हमारे पास if Q is the unit of derived quantity represented by Q is equal to, मान लो कोई हमारे पास डराइव्ड क्वांटिटी है और उसको हमने रिप्रेजेंट करती है एम की power ए, एल की power बी, टी की power सी, then M की power ए, एल की power बी, टी की power C is called dimensional formula. तो उसको क्या बोलेंगे, Dimension formula बोलते हैं। अभी जैसे हमने लेंथ वाले केस में किया ना, मान लो लेंथ है तो लेंथ में हम क्या लेंगे, एल एम टी ले लिया, तो एल जीरो की जगह यहाँ सॉरी वन आ जाएगा, यहाँ जीरो आ जाएगा, यहाँ भी जीरो आ जाएगा, तो ये लेंथ का Dimensional formula हो गया। इस तरह से हम अदर क्वांटिटीज का भी करेंगे अभी नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक आता है। और इस तरह की जो फार्मूलेशन हम किस तरह से करते हैं, नंबर एक पहला point, write the formula of that quantity. हमें उस क्वांटिटी का formula लिखना है। जैसे मान लो हमारे पास force ही है, सबसे पहले force क्या लिखते हैं, force क्या होता है हमारे पास मास इंटू acceleration होता है, ये formula होता है मास इंटू acceleration, ठीक है। पहले हमने क्या लिख लिया, formula लिख लिया with the quantity of left hand side of the equation. Left hand side में हमारे पास क्या है, force, क्या है, force. तो इसके लिए हमें पहले इसको Dimension formula, जैसे force का क्या हो जाएगा, force किसको मापते हैं, force को न्यूटन में मापते हैं, किसमें मापते हैं, न्यूटन में मापते हैं। तो इसी प्रकार फिर सेकंड जो पॉइंट रखना, चलिए बाद में करते हैं, पहले रूल देख लेते हैं। Convert all the quantity on right side, जो हमारी राइट साइड है ये, ये वाली, ठीक है, right side into fundamental quantity mass length and time में कन्वर्ट करेंगे। जैसे मास का, मास है, ये मास का क्या हो जाएगा हमारे पास, एम ही होता है। और acceleration का क्या बनेगा formula, acceleration का हमारे पास क्या होता है बताना, acceleration क्या होता है, velocity और टाइम होता है, velocity और टाइम। तो वो उस, उसका formula हम दोबारा से हम इसको पॉइंट, पॉइंट ऑफ करेंगे, एक बार दोबारा ये यही कर लेते हैं हम। Substitute M L T for mass length and time, वही हो गया हमारे पास। Collect terms of M L T and find their resultant power A B C, जितनी उसकी power होगी वो हम उतनी ही निकाल लेते हैं। Which give the dimension of the quantity in mass length and time respectively, ठीक है ना। अब जब हम कोई भी इक्वेशन करेक्ट लेते हैं तो उसमें क्या करना है, between physical quantity dimension of all terms must be same on both side. दोनों का जो है डायमेंशन physical quantity का सेम होगा और सेपरेटेड बाई प्लस और minus must have the same dimension, उसका जो है सेम डायमेंशन रहेगा, चाहे वो प्लस हो चाहे माइनस हो। ये physical quantity, जैसे हमने अभी कोई क्वांटिटी ली है जिसके डायमेंशन हमारे पास ए बी सी है, लेंथ एल एम एन टी, जो एल एम टी है, तो N one is the its numerical value in a system in which the fundamental unit L one M one N two T one है और N two is the numerical value of another system. मान लो एक कोई है हमारे पास दो साइड है, एक लेफ्ट हैंड साइड है एक राइट हैंड साइड है, तो एक को हम एन वन ले लेते हैं, जैसे मान लो लेफ्ट वाली है उसको एन वन ले लिया, ठीक है, और जो राइट वाली है उसको ले लिया एन टू ले लिया, और पहली वाले की हमने L one M one T ये लिया है, ठीक है, पहली वाली के लिए जो डायमेंशन हमने लिए हैं ये, और सेकंड वाली के लिए लिए हमने डायमेंशन ये। तो हमारे पास formula क्या बनता है, जब हमने एन टू एन टू का मतलब जो हमने राइट साइड ली है तो उसके लिए ये formula बनता है, इसको आप याद कर लीजिए, ये इंपॉर्टेंट formula है, Dimension formula क्रिएट करने के लिए इंपॉर्टेंट है वेरी, तो इसे लर्न के लिए कर लीजिए, ये कॉपी में लिख लीजिए। तो एन वन क्या आ जाएगा हमारे पास, L one divide by L two, L one divide by L two, M one divide by M two और T one divide by T two, और power में वही हमारी ए बी सी डी आ जाएगा। power में क्या आ जाएगा, ए बी सी डी। तो ये है हमारे पास N one into L one D, दोबारा सुन लीजिए एक बार, इस तरह से करना है हमें, N two is equal to N one into में L one divide by L two की power ए इंटू में M one divide by M two की power B, T one divide by T two की power सी। तो ये बन जाता है हमारे पास डायमेंशन निकालने का formula. इसी के ऊपर डिपेंड होगा, आप इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए। A dimensionally correct equation must have same dimension on both side, दोनों साइड में डायमेंशन सेम होना चाहिए तभी हमारा इक्वेशन करेक्ट बनता है। अभी एग्जाम्पल लेके चलेंगे, आपको बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा, एक बार रूल देख लीजिए। नेक्स्ट रूल के dimensionally correct equation need not to be a correct equation but a dimensionally correct incorrect equation is always wrong. ये बात ध्यान रखिए, भी वो रॉन्ग हो सकती है। It can test dimensional validity but not fixed exact relationship, तो असली रिलेशनशिप उसके अंदर नहीं निकाल सकती। एग्जाम्पल है हमारे पास, मान लो एक्स है हमारे पास, ये मोशन वाला formula है हमारे पास, ये x is equal to x G x naught plus v naught t plus में हाफ ए टी स्क्वेयर हमारे पास formula होता है ना, x is equal to वो वाला हम यूज ऐसे करते हैं ना, S is equal to U T plus half A T square, ये वाला formula है, हाफ ए टी स्केयर, तो ये वो वाला formula है। तो डायमेंशन, अब इसका हम डायमेंशन कैसे निकालेंगे, देखिए ध्यान से। तो एक्स क्या है हमारे पास, एस डिस्टेंस होती है ना, तो डिस्टेंस किसमें मापते हैं हम, एल में मापते हैं। डिस्टेंस किसमें मापते हैं, एल में मापते हैं। ध्यान से देखिए, तो हमारा जो है लेफ्ट साइड में क्या आ गया, एल आ गया, ठीक है। अब ये भी क्या है, S is equal to U T, U T, U और T plus half A T square, U plus ये वो क्वेश्चन हो गया ना। तो ये एक्स भी किसमें मेजर होगा, एल में, और फिर हमारे पास वी नॉट टी आ गया, तो वो एल टी माइन वी किसमें मापेंगे हम, एल टी माइनस वन में, और टी का हम हमारे पास आ गया टी, और हाफ ए टी स्केयर हम अभी कांस्टेंट टर्म का नहीं लेना, ये देखो कांस्टेंट टर्म इसलिए काट दिया हमने इसको। A T square acceleration into T का स्केयर है, तो ए टी का हमारे पास बन गया एल टी माइनस टू, ये acceleration का हो गया, और ये टी स्केयर। तो इस तरह से दोनों साइड हम जब देखते हैं तो दोनों साइड से ये इक्वल आ जाता है। इसके बाद हम करते हैं यूज ऑफ Dimensional equation, किस तरह से हम उसका यूज किया, किस किस पर्पज़ के लिए इसको यूज किया गया। नंबर एक पहला, to check the correctness of a physical quantity या रिलेशन। एक तो हम फिजिकल रिलेशन को चेक करते हैं, वही लेफ्ट हैंड साइड साइड लेके। इसके बाद हम रिलेशन ड्राइव करते हैं दोनों के बीच में जो हमारी physical quantity है। और next to convert value of physical quantity from one system of unit to another. एक सिस्टम से, जैसे मान लो न्यूटन को डाइन में कन्वर्ट करना है, मीटर को सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है, या किलोग्राम को ग्राम में कन्वर्ट करना है, तो एक डायमेंशन को दूसरी डायमेंशन में कन्वर्ट करना इसका मुख्य पॉइंट है। और चौथा, to find the dimension of constant in given relation, ये हम इसके लिए यूज़ करते हैं। इसकी लिमिटेशन क्या रहेगी हमारे पास, it does not give the information about the dimensional constant. तो कांस्टेंट के बारे में तो ये बताएगा नहीं जब हम करेंगे, तो ये ड्रॉबैक्स होगी। If a quantity depend on more than three factor having dimension formula, यदि मान लो तीन से ज़्यादा हो जाते हैं तो इसको भी हम फिर डराइव नहीं कर सकते। थर्ड क्या हो जाएगा, we can not derive the formula containing trigonometric function, exponential function, logarithm function, मतलब जो फंक्शन कांस्टेंट है उनका निकाल ही नहीं सकते, तो ये भी क्या है इसमें डायरेक्ट ड्रॉबैक्स हो जाएगा। Exact form of relation can not be develop, simply हम क्या है रिलेशन जो है उनके बीच में फाइंड कर सकते हैं भी कोरेक्ट है या इनकोरेक्ट है, लेकिन हम एग्जैक्ट formula उसका नहीं निकाल सकते इसके रूल के द्वारा। It gives no information about physical quantity के बारे में कोई ये गारंटेड ये सिस्टम नहीं देती। इसके बाद हम न्यूटन जैसे एक एग्जांपल करते हैं, एक न्यूटन को डाइन में किस तरह से कन्वर्ट करते हैं, अब देखिए कैसे करेंगे।
Dimension formula force का क्या है हमारे पास, M L one T minus two. तो यहाँ देखिए एम की power एक, एल की power एक और टी की power माइनस दो। तो ये हमने अलग अलग लिए, ए बराबर वन हो गया, बी बराबर वन और सी बराबर माइनस टू, ये हम लेके चल रहे हैं इससे। इसको हमने किस में कन्वर्ट करना है, डाइन में करेंगे। अब न्यूटन फार्मूला जो हमारा एम के एस में क्या है, एम के एस में लेके चलते हैं क्योंकि एम के एस में दिया हुआ है। One kilogram length one metre में हो जाएगी क्योंकि एम के एस का मतलब मीटर लेंथ और, और टाइम कितना देगा वन। और एम टू जो हमें अब कन्वर्ट करना है, ये वन, ये भी वन और ये भी वन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट एन वन कितना है, वन न्यूटन, और एन टू हमें निकालना, वही अभी जो फार्मूला हमने किया था, ये फार्मूला आप याद कर लीजिए, इस फार्मूले के हिसाब से आसानी से ये हम इक्वेट कर सकते हैं। तो अब देखिए यहाँ पे एन वन एन टू निकालना है, एन वन हमें कितना लिया है एक, क्योंकि हम वन न्यूटन को एक न्यूटन को और डाइन में कन्वर्ट करना है, तो इसलिए एन वन एक हो गया। अब M one divide by M two, ये वाला देखिए M one divide by M two, M ये भी किलोग्राम है, ये भी किलोग्राम है दोनों, लेकिन नीचे वाला क्या आ गया, ग्राम में आ गया, क्योंकि हम डाइन में कन्वर्ट कर रहे हैं, दूसरी यूनिट में कन्वर्ट कर रहे हैं ना, दो, दो तो ग्राम से हम किसमें आगे आ गए, किलोग्राम से ग्राम में आ गए। अब इसमें आ जाए एल वन पहले में कितने मीटर में है और दूसरा कितना हमारा सेंटीमीटर में है। इसी प्रकार जो हमारा टाइम है पहले सेकंड में और दूसरा भी सेकंड में है। power जो हमारे पास वही वन, वन और माइनस टू जो हमने अभी power यूज की, यूज में ली थी, ये देखिए ये फार्मूला है, ये power दी ना, एम की power वन, एल की power वन, टी की power माइनस दो, ये power दी गई है ना, ये ही power में हमने वहाँ पे यूज़ करना है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए power यूज़ किया ना, तो ए बी सी हमारे यूज़ थी, तो वहाँ पे हमारा फिर वन, फिर वन और माइनस टू आ गई, power आ गई। अब देखिए एक किलोग्राम में कितने ग्राम होते हैं, एक हज़ार हो गए, और नीचे वन ग्राम है, ठीक है। एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं, सेंटीमीटर ऐसे कैसे नीचे आ गया, इंटू वन बाई वन हो जाएगा। सेकंड हमारा सेकंड से सेकंड कट ही गया, वन बाई वन हो गया ना। अब ये हमारा एक हज़ार रह गया और वो कितना रह गया, हंड्रेड, तो एक हज़ार इंटू हंड्रेड कितना आ गया, ये आ गया हमारे पास, इनके ten raise to power five dyne आ गया हमारे पास। तो इस तरह से एक यूनिट को हम दूसरी यूनिट में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये हमारे पास दूसरी क्वांटिटी आ जाती है। पहले हम फार्मूला ड्राइव करते हैं, कैसे करेंगे देखो एक बार, डेरिवेशन ऑफ formula हम कैसे करते हैं ये आप। तो चलिए हम आप अभी सीखते हैं कैसे हम Dimension formula बनाते हैं। मान लो हमारे पास एरिया है, ठीक है, क्या है, एरिया है। तो एरिया का फार्मूला क्या होता है हमारे पास, ए एरिया क्या होता है, लेंथ इंटू ब्रेड्थ होता है, एल बी होता है, ठीक है। अब हमें इसका क्या बनाना है, Dimension formula बनाना है। तो Dimension formula कैसे बनेगा, देखिए ये हमारे पास राइट हैंड साइड है, राइट हैंड साइड का फार्मूला हमें बनाना है। लेंथ को किस में मेजर करते हैं, लेंथ में एल में मान के चलेंगे। हमने कहा भी कितनी जो भी डिस्टेंस मापेंगे एल में मापेंगे, चाहे हमें रेडियस मापना है वो भी एल में लेकर चलेंगे, चाहे हमें सरकमफ्रेंस मापनी है वो भी एल में लेकर चलेंगे, चाहे हमें उसकी बाउंड्री मापनी है तो उसको हम लेके चलेंगे एल में। अब ब्रेड्थ भी किसमें मापते हैं, एल में मापते हैं, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक समझ आ गया ना। तो ये क्या बन गया हमारे पास, एल की पावर टू बन गया, एल की पावर टू। अब हमारे पास फार्मूला क्या होता है डायमेंशन में, एम एल और टी, ये तीन पॉइंट होते हैं, एम एल टी। एम इसमें नहीं है, जब हम सिंपली लेंथ और ब्रेड्थ ले जाएँ तो एम मास नहीं होता, जीरो हो जाएगा वो भी। एल कितना आया दो और टी कितना है हमारा जीरो, तो ये बन गया एरिया का Dimension formula. अब मान लो हमें जो है Dimension formula निकालना है, वॉल्यूम का निकालना है, वॉल्यूम, तो वॉल्यूम क्या होता है एल बी एच, क्या होता है एल बी एच। तो अब देखिए एल को एल में मापेंगे, बी को भी एल में मापेंगे, एच को भी एल में, हाइट हो चाहे लेंथ हो, अभी कहा तो तीनों एल में आ जाएगा। इनके कितना हो गया हमारे पास, एल की पावर थ्री बन गया। तो फार्मूला फिर हमारे पास एम एल टी है ना, तो एम बी जीरो टी बी जीरो एल की पावर कितना आ गया तीन। तो ये बन गया वॉल्यूम का Dimension formula. अब हम निकालते हैं, मान लो हमारे पास डेंसिटी है, ठीक है, इसमें इसी में चलते हैं, चलो ये देखिए ध्यान से, डेंसिटी है, देखो ध्यान से, डेंसिटी का पहले हमने फार्मूला देखना उसका क्या होता है। डेंसिटी कहती है मास डिवाइड बाई वॉल्यूम, तो मास को हम किसमें लेंगे, एम में, इसलिए एम आ गया। वॉल्यूम का भी हमने निकाला एल की तीन आया था ना, हाँ अभी निकाला है एल की पावर तीन आया था ना, तो यानी कि वही निकालेंगे, एल बी एच होता है, तो एल की पावर तीन आ गया, तो ऊपर जाके निकला बन गया हमारे एम एल की पावर माइनस थ्री, तो ये निकल गया हमारे पास डेंसिटी का फार्मूला। अब निकालते हैं हम acceleration का फार्मूला। तो acceleration का कैसे निकलेगा देखिए ध्यान से, acceleration का पहले फार्मूला लिखेंगे। फार्मूला क्या है, <clears throat> change in velocity divide by time, change in velocity divide by time. तो इस हिसाब से हम एक्सेल इसका निकालेंगे। पहले इसका मतलब क्या है, हमें velocity का निकालना पड़ेगा। तो velocity का फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस ओवर टाइम। velocity का फार्मूला क्या होता है, डिस्टेंस ओवर टाइम, ये होता है ना। डिस्टेंस को किसी में मापेंगे, एल में, और टी है हमारा टी में रहेगा, यानी कि एल टी माइनस एक बन गया। ये क्या बन गया, एल टी माइनस वन बनेगा, एल टी माइनस वन। तो ऊपर हमारे पास क्या गया, एल टी माइनस वन, और टाइम के नीचे क्या गया, टी, तो टी ऊपर जाके पावर बन गई टी माइनस टू। क्लियर है यहाँ पे। आप करते हैं force के लिए। force का फार्मूला कहते हैं mass into acceleration, mass into, आप मास इंटू acceleration, मास का तो हमारा क्या होगा एम, अभी हमने acceleration का क्या निकाला है, एल टी माइनस, सेम ऐसे ही निकालना है, वही लेके चेंज इन velocity और टाइम लेके फिर उसका डायमेंशन बनाना, उसका बनाना। तो ये हमने निकाल लिया है, बन गया हमारा M L T minus two.
अब जैसे मान लो देखते हैं हम लीनियर मोमेंटम का निकालते हैं। <clears throat> लीनियर मोमेंटम का फार्मूला क्या होता है, मास इंटू velocity होता है। मास के लिए ऐसे ऐसे, और velocity का भी हम निकाल निकाला है L T minus one, L T minus one, तो ये बन जाएगा हमारे पास लीनियर मोमेंटम का। ऐसे जैसे मान लो प्रेशर का निकालना है, प्रेशर क्या होता है, force per unit area, force per unit area. अब हमें पहले force का निकालना पड़ेगा, क्या किसका निकालना पड़ेगा, force का। force का क्या था, <clears throat> ये देखिए मास इंटू acceleration, ये निकल गया एम एल टी माइनस दो, ये निकाला ना एम एल टी माइनस दो, तो नीचे एम एल टी माइनस दो रखेंगे तो टोटल हमारा ये बन जाएगा force per unit area. Force का देखिए एक बार दोबारा देख लेते हैं, force का क्या बनेगा हमारे पास, M L T minus two power में डिवाइड बाई एरिया का हमने क्या निकाला था, एल स्क्वायर, ये निकाला था ना, ये निकाला था, तो ये बन गया हमारे पास एल जाके ऊपर माइनस एक हो जाएगा ना, क्योंकि ये एक यहाँ पे होगा, एक होगा, तो ये एम एल माइनस एक बचेगा, टी हमारा दो ऐसे ही है ही है। अब जैसे हमारे पास यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, उसका फार्मूला ही होता है हमारे पास M one divide by M two, force into radius का स्क्वायर। तो force का लगाना है, फिर रेडियस का निकालना है, फिर हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए जैसे work डन है हमारे पास, क्या है, work डन। तो work डन क्या होता है, force इंटू डिस्टेंस होता है, force इंटू डिस्टेंस। पहले हम force का निकालना पड़ेगा, तो force का क्या था हमारे पास, force का क्या निकाला था, देखिए ये देखिए M L T minus two, force क्या हो गया हमारे पास M L T minus two. तो पहले हमारा आ गया M L T minus two, M L T minus two, ठीक है। डिस्टेंस का क्या रहेगा, एल, ये रहेगा डिस्टेंस का। तो फिर क्या बन गया हमारे पास एम एल स्क्वायर, एक एल ये होगा और एक एल ये हो गया, तो क्या बन गया एम एल स्क्वायर टी की माइनस दो आ जाएगा, टी की माइनस दो। अब निकालते हैं एनर्जी का। एनर्जी क्या होती है, half M V square, half. अब हमें कांस्टेंट टर्म छोड़ देनी है, कांस्टेंट टर्म को छोड़ देना है। अब मास का हमारे पास क्या हो जाएगा, एम, क्या हो जाएगा एम, और velocity का हमारे पास क्या था formula, L T minus one था, एल टी की power माइनस वन। अब यहाँ पे स्क्वायर है तो इसलिए ऊपर स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो एम एल टी माइनस ए की velocity का आया तो ऊपर power थी, power आ जाएगी। तो क्या बनेगा हमारे पास, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे, एम एल स्क्वायर टी की power माइनस दो, तो ये formula बन गया हमारे पास। ऐसे हम निकालते हैं, देखिए सरफेस टेंशन का force per unit length होता है, ठीक है। तो वही पहले ऊपर force का निकलना है, फिर हमने लेंथ का निकलना है। तो इस तरह से Dimension formula किसी भी क्वांटिटी का निकाल। अब जैसे स्ट्रेन है, स्ट्रेन का ऊपर भी लेंथ है, नीचे भी लेंथ है, तो कट गया, आपस में कैंसिल हो गया। इसका मतलब कोई डायमेंशन नहीं है स्ट्रेन का, एम की power भी जीरो, एल की power भी जीरो, टी की power भी जीरो।
तो इस तरह से हम बना सकते हैं किसी भी क्वांटिटी का, physical quantity का Dimension formula. पहले हमें उसका एक्चुअल formula पता हो, फिर उसको हम कन्वर्ट करते हैं किसमें, एम एल और टी में कन्वर्ट कर देते हैं, फिर हम उसकी value पुट कर देते हैं। तो इस तरह से अब देखिए जैसे एंगल है, एंगल आर्क बाई रेडियस होता है, आर्क भी हम एल में मापेंगे, रेडियस भी एल में मापेंगे, दोनों एल में मापते हैं तो एल से एल कट गया, तो इसलिए ये भी डायमेंशनलेस हो जाएगी हमारी क्वांटिटी। तो इस तरह से हम डायमेंशन निकाल सकते हैं किसी भी physical quantity का, ठीक है ना। तो डायमेंशन निकालने के हमारे पास ये थे सिस्टम जब हम किसी भी quantity का डायमेंशन निकालते हैं।
Dimension formula हम कैसे बनाएंगे, क्वेश्चन ध्यान से पढ़िए। सेंट्रीपिटल force हमारे पास जिसका सिंबल एफ दिया गया, acting on a particle moving uniformly in circle में हमको डिपेंड ऑन मास पे डिपेंड कर रहा है, velocity पे डिपेंड कर रहा है और रेडियस पे डिपेंड कर रहा है। तीन चीज़ों पे डिपेंड करता है ये। एम वी आर किस पे डिपेंड हो गया, एम वी आर। तो इसका मतलब F directly proportional to M V R हो गया। एफ किसके प्रोपोर्शनल हो गया, एम वी आर। ये देखिए अब ध्यान से, F directly proportional to M V R और power लेके चलेंगे ए बी सी, जो भी power हो सकती है, क्योंकि power तो उसकी बनेगी, एक बन जाए, दो बन जाए या तीन, जो भी power होगी हम इस तरह से ले लेते हैं। और के ले लिया, कांस्टेंट ले लिया। अब हम value पुट करते हैं किस तरह से हमने इसको बनाना है। अब हमारे प-, हमें पता है force एफ का Dimension formula भी निकाला आपने, क्या होता है, एम एल टी स्क्वायर होता है, M L T square force का Dimension formula ये होता है हमारे पास, ये हो गया। देखिए force का Dimension formula M one L one T की power माइनस दो, ये हो गया। अब दूसरी फिर क्या है हमारे पास, एम वी आर है, M V R, F is equal to M V R लेके चलेंगे ना, के हम कांस्टेंट, कांस्टेंट को लेके नहीं चलेंगे, एम वी आर। तो एम का क्या बन गया, एम वन हो गया, देखिए एम वन, एल इसमें नहीं है, इसमें टी इसमें नहीं है, जीरो आ गया। इसकी power फिर हमने क्या ले ली, ए। अब सेकंड velocity है हमारे पास, velocity में मास नहीं होता और velocity का formula का एल टी माइनस वन होता है, ये हो गया, power भी आ जाएगी। फिर थर्ड पॉइंट हमारा क्या है, आर। तो आर में मास नहीं होता, सिर्फ लेंथ मापते हैं क्योंकि रेडियस हो गया, ये टी जीरो हो जाएगा। ये तीन पॉइंट हो गए, यानी कि हमने value पुट कर दी एम वी आर में। कहाँ value पुट की है, एम वी आर में। पहला टर्म हमारे पास ये हो जाएगा, दूसरा टर्म ये हो जाएगा और तीसरा टर्म ये हो जाएगा। अब इनको हम तीनों को कंबाइन करते हैं। कंबाइन कैसे करेंगे, एम की power ए की होगी, ये जीरो होगी और ये इधर से जीरो, तो एम की power ए रह जाएगी क्योंकि power ए थी ना, ए। अब एल की power क्या बनेगी, देखिए एल इधर से जीरो है, इधर से माइनस बी बन जाएगा और इधर से सी बनेगा, इसलिए क्या आ गया, बी प्लस सी आ जाएगा, बी प्लस सी। और इधर से क्या बनेगी हमारे पास power, तीसरी में टी में, इधर जीरो है टी, इधर टी की माइनस, तो माइनस बी आ जाएगा, तो टी की power माइनस बी आ जाएगा। क्लियर है ये। अब जो हमारे पास power में आया उसको इक्वेट करेंगे, ए कितना आया हमारे पास वन, बी प्लस सी कितना आया वन, एक बार दोबारा देख लीजिए, यहाँ से ए वन बनता है ना, ये देखिए एम की पावर ए आया, एल की पावर ये आ जाएगा बी प्लस सी और इसकी माइनस बी आएगा, तो वैल्यू पुट कर दी, ए की वन आ जाएगी, बी प्लस सी की वन आ जाएगी और बी माइनस टू। अब हमारे पास ए बी सी तीनों की वैल्यू आ गई ना, ठीक है, तो इसलिए जो हमारे पास फार्मूला था उसमें ये वैल्यू पुट कर दी, एम की पावर वन आ गई, ए ये टू आ गई और ये माइनस एक आ गई, तो फार्मूला बन गया हमारे पास K into M V square divide by R, ठीक है। तो इस तरह से हम किसी भी वस्तु का फार्मूला, किसी भी Physical quantity का फार्मूला बना सकते हैं। ये सिंपल सा रूल है किसी भी Physical quantity का फार्मूला बनाने के लिए। अब हम करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वांटिटी जिनका फिजिकल फार्मूला सेम है, Dimension formula देखिए एक बार ध्यान से। force और थ्रस्ट का सेम, ये एक नंबर में क्वेश्चन आता है, हर बार आता है, इसलिए आप इसको याद करेंगे। सेम Physical quantity का जो Dimension formula सेम होगा। Work, energy, torque, moment of force, ये इनका सबका एक ही है। वर्क, एनर्जी, टॉर्क जो हमारे होते हैं इनका भी सेम फार्मूला हमारे पास होता है। तो वर्क का क्या होता है हमारे पास, एम एल स्क्वायर टी की माइनस दो, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो होता है वर्क का, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो ये होता है वर्क का, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो। वर्क को जूल में मापते हैं, तो इसका मतलब वर्क का भी, एनर्जी का, टॉर्क का और मोमेंटम ऑफ force का और एनर्जी का सबका एक ही फार्मूला है, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो। और force का हमने क्या लिया था, एम एल टी की माइनस दो, एम एल टी की माइनस दो, एम एल टी की पावर माइनस दो, ये था हमारे पास। यानी कि force का और थ्रस्ट का यही रहेगा, एम एल टी की पावर माइनस दो। अब आता है हमारे पास एंगुलर मोमेंटम, प्लैंक कांस्टेंट और रिलेशन इम्पल्स। एंगुलर मोमेंटम और एंगुलर मोमेंटम का हमारे पास क्या फा-, फार्मूला था, सोचिए एक बार ध्यान से फटाफट। एंगुलर मोमेंटम का फार्मूला देखिए क्या होता है, एंगुलर मोमेंटम या प्लैंक कांस्टेंट का भी आप देख सकते हैं, देखिए फटाफट। एंगुलर मोमेंटम या प्लैंक कांस्टेंट सेम चलेगा, या फिर आप किसका देख सकते हैं, रोटेशनल इम्पल्स। फटाफट बताइए मुझे, आपको दो मिनट का टाइम देखते हैं, फिर आप जो है इसके साथ चेक करेंगे कि हमने क्या बनाया है। सिर्फ एक मिनट का टाइम मिलेगा आपको।
माइनस एक, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस एक बन जाएगा हमारे पास, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस एक, ये इसका formula हो जाएगा तीनों quantity का। इसके बाद force कांस्टेंट का, सरफेस टेंशन का और सरफेस एनर्जी का, इनका सबका सेम formula है, आप जो है निकाल के देख लीजिए। सरफेस एनर्जी का क्या हो जाएगा, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो, एम एल स्क्वायर टी की पावर माइनस दो होता है, तो इसका मतलब इन तीनों का सेम formula रहेगा। Stress, pressure, modulus of elasticity, इनका सेम formula रहेगा। स्ट्रेस, प्रेशर और मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी। स्ट्रेस का formula क्या है हमारे पास, वही हमारे पास मॉडुलस ऑफ इलास्टिसिटी का formula हो जाएगा, हो जाएगा और वही किसका हो जाएगा, प्रेशर का हो जाएगा। और प्रेशर का क्या हमारे पास, force पर यूनिट एरिया था, यानी कि एम एल की पावर माइनस एक, टी की पावर माइनस दो, एम एल की पावर माइनस एक और टी की पावर माइनस दो, ये formula बन जाएगा प्रेशर के लिए। इसी तरह हमारे पास Angular velocity, फ्रिक्वेंसी, इनको नोट कर लीजिए, एक नंबर में पक्का आता है। लेटेंट हीट का, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल का, थर्मल कैपेसिटी और एंट्रोपी यूनिवर्सल, ये इनका सेम होता है। और इसके बाद हमारे पास जो पावर ल्यूमिनस फ्लूइड, इसका भी सेम ही formula होता है हमारे। आप करते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास डायमेंशन एनालिसिस में क्या क्या इंपॉर्टेंट। नंबर एक, dimension analysis, only those physical quantity which have the same dimension can be added, can be subtracted. This is called principle of homogeneity. Second point, dimension can be multiplied, cancelled like normal algebraic method. In mathematical equation, quantity on both side must always have same dimension. दोनों साइड का डायमेंशन क्या रहेगा, सेम रहेगा। Argument of special function like trigonometric, logarithm and ratio of simpler physical quantity are dimensionless. ये क्या होती है हमारी, डायमेंशन लेस होती हैं। Equations are uncertain to extent of dimensionless quantity like distance का speed into time in dimension term. तो यदि हमें स्पीड का formula, ये, ये इसका formula बन जाता है जो हमने अभी किया है, एल बराबर एल हो जाएगा ना, मतलब क्लियर। इसके बाद application of dimension analysis checking क्या कंसिस्टेंसी के लिए हम इसको करते हैं। A dimensionally correct equation must have same dimension on both side of the equation. A dimensionally correct equation need not be a correct equation, but dimensionally incorrect equation is always wrong. ये पॉइंट हम नोट करके चलेंगे। ये इसने एग्जांपल दिया है, वही एटी वाला हमने जो पहले किया था, किस तरह से हम निकालते हैं। तो ये हमने इसका formula निकाला भी थोड़ी देर पहले निकाला था। इसके बाद कांस्टेंट टर्म का कोई डायमेंशन नहीं होता, ये आप नोट रखें। इसके बाद हम करते हैं लास्ट हमारा जो पॉइंट आ जाता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ डायमेंशन, इसके डायमेंशन क्या हो। अब लास्ट टॉपिक पर हम, हमारा आ गया, अब करते हैं कैरेक्टरिस्टिक ऑफ डायमेंशन के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं। नंबर एक, dimension of physical quantity are independent of the system of the unit.
ये देखिए dimension of physical quantity are independent of system unit के ऊपर वो डिपेंड नहीं करता। नेक्स्ट डायम जो हमारी quantities having similar dimension can be added, एक तो उसमें सेम क्वांटिटी में ऐड कर सकते हैं और सेम ही माइनस कर सकते हैं दोनों का, तभी हमारा सिस्टम चलता है। Next point C, dimension of physical quantity can be obtained from its unit and vice versa. इनके हम formula लगा के भी इसको आराम से निकाल सकते हैं। Two different physical quantities may have same dimension. अभी हमने किया था ना, कई physical quantity हैं जिनके डायमेंशन सेम होते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं या डिवीजन करते हैं of dimension of two physical quantity may be same or different, result is production of the dimension of third quantity. तो ये था हमारा आज का टॉपिक डायमेंशन एनालिसिस, बिल्कुल सिंपल टॉपिक था। तो आशा है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए हम जल्दी हाजिर होंगे, तब तक आप हमारे चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ताकि जैसे ही नया वीडियो आता है आपको वो मिल सके। तब तक के लिए आपको बाय, थैंक यू।